नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi news. शक संवत 1945, विक्रम संवत 2080, आज आषाढ़ माह के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि और दिन रविवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 18 जून सन 2023। आइए सबसे पहले एक नजर डाल लेते हैं दिन भर की सुर्खियों पर। Haryana पुलिस भर्ती में सरकार के बड़े बदलाव हुए, हाई क्वालिफिकेशन के एक्स्ट्रा नंबर नहीं मिलेंगे, रेस से पहले होगा हाइट चेस्ट टेस्ट। सितंबर महीने में होगा Haryana ग्रुप डी का सीईटी एग्जाम, एनटीए ने शुरू की तैयारी। जियो और वोडाफोन आइडिया का बड़ा धमाका, लॉन्च किए साल भर की वैलिडिटी वाले शानदार रिचार्ज प्लान, बताएंगे पूरी अपडेट। Haryana में आज प्रवेश करेगा बिपरजॉय चक्रवात तूफान, इन जिलों में जारी हुआ अलर्ट, बताएंगे पूरी खबर। Haryana में बेरोजगार युवा आंदोलन की राह पर, Haryana एसएससी और एचपीएससी को जमकर घेरा गया। सिरसा में आज शाम को रैली को संबोधित करेंगे अमित शाह, तेरह एसपी व आरएएफ व कई जिला की पुलिस को सुरक्षा की कमान में लगाया। अब रेलवे सेक्टर में उतरेंगे Gautam Adani, online train ticket booking business में आईआरसीटीसी को देंगे टक्कर। और अब खबरें विस्तार से। चक्रवाती तूफान बिपरजॉय कमजोर पड़ गया है। Haryana में अब इसका असर आंशिक रहने वाला है। राजस्थान से सटे दक्षिण Haryana के कुछ इलाकों में हल्की से लेकर मध्यम बारिश का अनुमान जताया गया है। वहीं राजस्थान के बाद आज Haryana में तूफान बिपरजॉय प्रवेश करेगा। राजस्थान और गुजरात में तूफान की तबाही के बाद चंडीगढ़ मौसम विभाग ने इन जिलों के लिए विशेष अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग की माने तो इस दौरान पचास किलोमीटर की रफ्तार से कुछ क्षेत्रों में तेज हवाएं चलने की संभावना जताई गई है। राजस्थान की तुलना में हवा की गति में दस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से कमी आएगी, लेकिन इन हवाओं के कारण सड़क किनारे बिजली के तारों और पेड़ों के गिरने का खतरा भी बना हुआ है। Haryana के दक्षिणी हिस्सों में पड़ने वाले आठ जिलों के लिए विशेष अलर्ट घोषित किया गया है। बिपरजॉय तूफान का ज्यादा असर महेंद्रगढ़, रेवाड़ी, गुरुग्राम, मेवात, पलवल, फरीदाबाद, झज्जर और रोहतक में देखने को मिलेगा। दो अन्य जिलों में प्रभाव कम होगा। इसके अलावा राज्य के चौदह जिलों में आंशिक असर देखने को मिल सकता है। हालांकि बिपरजॉय के Haryana में ज्यादा असर की संभावना नहीं है, लेकिन इसका असर साफ तौर पर अठारह जून यानी आज पता चल सकेगा। मानसून की शुरुआत की सामान्य स्थिति सत्ताईस से अट्ठाईस जून के आसपास रहने की संभावना जताई जा रही है। हालांकि मौसम विभाग ने अभी तक इस बारे में कोई भी आधिकारिक जानकारी नहीं दी है। चंडीगढ़ पुलिस में नौकरी की चाह रखने वाले युवाओं के लिए एक अच्छी खबर है। आपको बता दें कि चंडीगढ़ पुलिस की तरफ से असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर एग्जीक्यूटिव के पदों पर भर्तियां की जा रही हैं। यदि आप भी अभी इस भर्ती के लिए इच्छुक हैं तो आवेदन कर सकते हैं। इन पदों के लिए आप आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। महिला व पुरुष दोनों वर्गों के उम्मीदवार आवेदन कर पाएंगे। आवेदन करने की अंतिम तिथि पंद्रह जुलाई दो हजार तेईस तय की गई है। लिखित परीक्षा की तिथि बीस अगस्त दो हजार तेईस है। इन पदों के लिए आवेदक ग्रेजुएट पास होने चाहिए। आयु सीमा अठारह वर्ष से लेकर पच्चीस वर्ष के बीच होनी चाहिए। इन पदों के लिए उम्मीदवारों को ऑनलाइन आवेदन करने होंगे।
Haryana में 5000 पुरुष और 1000 महिला सिपाहियों की भर्ती की जाएगी। इस बारे में डीजीपी ने मुख्यमंत्री को मांग पत्र भी भेजा था। इस मांग पत्र को नियमों को हवाला देकर बीच में ही रोक दिया गया। फिलहाल इससे जुड़ी एक अपडेट सामने आ रही है। मिल रही खबरों के अनुसार जल्द ही पुलिस में भर्ती के लिए विज्ञापन जारी हो सकता है। नए नियमों के अनुसार बात करें तो अब उम्मीदवारों को उच्च शिक्षा के अंक न देकर शारीरिक क्षमता के अंक दिए जाएंगे। जो अभ्यर्थी छह फुट से लंबा है और निर्धारित समय से पहले दौड़ पूरी करता है तो उन्हें अतिरिक्त दो दो अंक प्रदान किए जाएंगे। जैसे ही पदों के लिए विज्ञापन जारी होगा, सीईटी पास उम्मीदवार इन पदों के लिए आवेदन कर पाएंगे। Haryana के जींद में लंबे समय बाद रोडवेज बस कंडक्टरों का इंतजार खत्म हुआ है। जींद डिपो में मुख्यालय की ओर से 155 ई टिकटिंग मशीनें भेज दी गई हैं। डिपो में 300 से अधिक ड्राइवर व कंडक्टर मौजूद हैं। ई टिकटिंग मशीन आने के बाद रोडवेज टिकटों की छपाई पर होने वाले लाखों रुपए के खर्च की बचत होगी। अन्य बस कंडक्टरों के लिए भी जल्द ही ई टिकटिंग मशीन आने की उम्मीद है। रोडवेज बस में ई टिकटिंग मशीनों की शुरुआत से यात्री नगद के अलावा ई वॉलेट या डेबिट और क्रेडिट कार्ड के जरिए भुगतान कर पाएंगे। इससे खुले पैसों से जुड़ी समस्या भी खत्म हो जाएगी। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की आज Haryana के सिरसा आने वाली रैली का विरोध को देखते हुए पुलिस ने सुरक्षा के व्यापक इंतजाम किए हैं। इसके लिए 15 सीनियर आईपीएस और 20 से ज्यादा डीएसपी को सुरक्षा में लगाया गया है। डीजीपी ने सख्त हिदायत दिया है कि शाह की सुरक्षा में कोई भी चूक नहीं होनी चाहिए। डीजीपी पीके अग्रवाल खुद सुरक्षा व्यवस्था की पल पल की जानकारी लेंगे। Haryana में राजनीतिक दलों के साथ साथ पंच सरपंच खापों ने केंद्रीय गृह मंत्री के सिरसा दौरे का विरोध करने का ऐलान किया है। ऐसे में सरकार नहीं चाहती कि अमित शाह की सुरक्षा में कोई चूक हो। Haryana सरकार यातायात और परिवहन व्यवस्था को पहले से बेहतर बनाने के लिए लगातार सड़कें और रेल मार्ग बनवा रही है। सड़कें जितने मजबूत होंगी, राज्य उतना ही मजबूत होकर विकास की ओर बढ़ेगा। वहीं अब जल्द ही Haryana के अलीगढ़ से पलवल जिले तक ग्रीनफील्ड हाईवे यानी अलीगढ़ से पलवल ग्रीनफील्ड एक्सप्रेस वे तैयार किया जाएगा। अलीगढ़ को Haryana और एनसीआर से जोड़ने वाले अलीगढ़ पलवल हाईवे पर वाहनों का लोड कम करने के साथ ही लोगों की सुविधा के लिए ग्रीनफील्ड एक्सप्रेस वे बनाया जाएगा। बता दें कि अलीगढ़ पलवल राजमार्ग तीन राज्यों को जोड़ता है। यूपी की सीमा भी इसी हाईवे के जरिए दिल्ली एनसीआर से जुड़ती है, साथ ही Haryana की सीमा को जोड़ती है। Haryana खेल विभाग ने प्रदेश की उभरती खेल प्रतिभाओं को निखारने की दिशा में एक और बड़ा कदम उठाया है। शुक्रवार को खेल विभाग के निदेशक ने खेल नर्सरी की सूची जारी कर दी है। खेल विभाग ने प्रदेश के करीब तेरह जिलों में सत्ताईस खेल नर्सरी विद्यालयों व खेल संस्थानों को आवंटित कर दी है। इन जिलों में अंबाला, भिवानी, फतेहाबाद, गुरुग्राम, हिसार, जींद, कुरुक्षेत्र, पलवल, पंचकुला, पानीपत, झज्जर, सिरसा और सोनीपत शामिल है। सूची में हिसार जिले की चार खेल नर्सरियां भी शामिल हैं। लगातार बढ़ती खाद्य तेल की कीमतों को लेकर सरकार ने एक बड़ा कदम उठाया है। सरकार ने बुधवार को रिफाइंड सोया और सूरजमुखी तेल पर आयात शुल्क को साढ़े सत्रह परसेंट से घटाकर साढ़े बारह परसेंट कर दिया है। ऐसे में आने वाले दिनों में खाद्य तेल की कीमतों में गिरावट देखने को मिल सकती है। भारत मुख्य रूप से अर्जेंटीना, ब्राजील, यूक्रेन और रूस के साथ सोया तेल और सूरजमुखी तेल का आयात करता है। भारत वनस्पति तेलों का दुनिया का सबसे बड़ा खरीदार भी है। अपनी मांग का लगभग साठ फीसदी आयात करता है। इससे अंतर्राष्ट्रीय कीमतों में उतार चढ़ाव का सीधा असर घरेलू बाजार पर पड़ता हुआ दिखाई देता है।
Haryana में लंबे समय से सरकारी भर्तियां बीच अधर में लटक रही हैं। उम्मीदवार भी लगातार विवादों से घिरी भर्तियों के कारण परेशान हो चुके हैं। ऐसे में सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे युवाओं ने आंदोलन की राह अपना ली है। भर्ती नहीं होने तथा भर्तियों में देरी होने या फिर विज्ञापन वापस लेने के चलते सभी युवा Haryana एसएससी व एचपीएससी और सरकार के विरोध में होते दिखाई दे रहे हैं। ऐसा ही कुछ पीजीटी अभ्यर्थियों के साथ हो रहा है। साल दो हजार उन्नीस में भर्ती निकली थी जो की आज तक ऐसे ही लटक रही है। आयोग की तरफ से वीरवार को सीईटी मुख्य परीक्षा के तेरह ग्रुपों की चार गुना उम्मीदवारों की सूची जारी की जानी थी और पीजीटी के आर्थिक और सामाजिक मानदंड अंक वापस करने के लिए पोर्टल जारी किया जाना था, लेकिन आयोग इनमें से भी कुछ नहीं कर पाया। ई टेंडरिंग का विरोध कर रहे सरपंचों ने शनिवार को भट्टू क्षेत्र में ग्रामीण दौरे पर पहुंचे डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला का जमकर विरोध किया। सरपंच एसोसिएशन के प्रदेश प्रवक्ता चंद्रमोहन पोटलिया के नेतृत्व में सरपंचों व उनके समर्थकों ने भट्टू के गांव पीली मंदोरी पहुंचे डिप्टी सीएम को काले झंडे दिखाते हुए उनके खिलाफ नारेबाजी की। सरपंचों के विरोध के ऐलान को देखते हुए बड़ी संख्या में पुलिस तैनात की गई थी और बैरिकेडिंग की गई थी। सरपंचों के विरोध को देखते हुए डिप्टी सीएम खुद गाड़ी से नीचे उतरे और विरोध कर रहे लोगों के बीच जाकर उनसे बातचीत की। डिप्टी सीएम ने नारेबाजी के बजाय उनसे बातचीत कर अपनी समस्या रखने को कहा। सरपंच धर्मवीर गोरछिया के निवास पर सरपंच एसोसिएशन का प्रतिनिधिमंडल डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला से मिला और उनके समक्ष अपनी समस्या रखी। वहीं ठेकेदारी प्रथा के चलते विकास कार्यों में हो रहे भ्रष्टाचार का मुद्दा भी उठाया गया। Haryana में ग्रुप डी की तैयारी करने वाले उम्मीदवारों के लिए एक अच्छी खबर सामने आ रही है। लंबे समय से ग्रुप डी के सीईटी का इंतजार किया जा रहा है। ऐसे में सभी अभ्यर्थियों के लिए एक राहत भर खबर सामने आ रही है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, Haryana कर्मचारी चयन आयोग यानी एचएसएससी की तरफ से ग्रुप डी के पदों पर भर्तियां की जानी है। इसके लिए Haryana एसएससी की तरफ से संयुक्त पात्रता परीक्षा ली जाएगी। इस परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर बनी मेरिट लिस्ट से उम्मीदवारों का पदों का चयन किया जाएगा। फिलहाल आयोग की तरफ से आवेदन करने के लिए पोर्टल को एक बार फिर से खोला गया है। जो उम्मीदवार इन पदों के लिए यानी ग्रुप डी के पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं वे 26 जून तक अपने आवेदन भेज सकते हैं। कमीशन ने सितंबर में परीक्षा के लिए नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी एनटीए को पत्र लिखा है। शीघ्र ही परीक्षा की तिथि तय कर ली जाएगी। ग्रुप डी की परीक्षा की विशेष बात यह है कि इस परीक्षा में ग्रुप सी की तरह परीक्षा वाला यानी चार गुना का फार्मूला नहीं अपनाया जाएगा। टेलीकॉम कंपनियों की तरफ से समय समय पर अपने ग्राहकों के लिए शानदार रिचार्ज प्लान दिए जाते हैं। यदि आप भी रिलायंस जियो या फिर वोडाफोन ग्राहक के कस्टमर हैं तो आपके लिए एक अच्छी खबर सामने आ रही है। यदि आप हर महीने मोबाइल रिचार्ज करवाने के झंझट से छुटकारा पाना चाहते हैं तो आप लंबी वैलिडिटी वाले प्लान के रिचार्ज करवा सकते हैं। रिलायंस जियो का प्रीपेड तीन सौ पैंसठ दिनों की वैलिडिटी के साथ आता है। इस प्लान की कीमत की बात करें तो दो हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए है। आपको तेईस दिनों की एक्स्ट्रा वैलिडिटी भी दी जाएगी। आपको रोजाना ढाई जीबी डेटा दिया जाएगा। इस प्लान में कंपनी डेली अनलिमिटेड कॉलिंग के साथ साथ सौ फ्री एसएमएस भी ऑफर कर रही है। वहीं बात करें वोडाफोन आइडिया के रिचार्ज की तो वोडाफोन आइडिया का रिचार्ज प्लान तीन सौ पैंसठ दिनों की वैलिडिटी के साथ आता है। इस प्लान में आपको हर दिन सौ फ्री एसएमएस और अनलिमिटेड कॉल की सुविधा मिलती है। इस प्लान में कंपनी की तरफ से बिना डेली लिमिट के टोटल साढ़े आठ सौ जीबी का डेटा ऑफर किया जाता है। वहीं रात बारह बजे से लेकर सुबह छह बजे तक यूजर को बिना किसी एक्स्ट्रा चार्ज के अनलिमिटेड डेटा ऑफर किया जाता है। इस प्लान की कीमत भी दो हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए ही रखी गई है।
शनिवार को हायर एजुकेशन विभाग का यूजी यानी अंडर ग्रेजुएट के दाखिले के लिए पोर्टल ऑन नहीं हो पाया। दिन भर विद्यार्थी दाखिले के लिए साइबर कैफे व कंप्यूटर सेंटरों के चक्कर लगाते रहे। पोर्टल न चलने की वजह से छात्र कंप्यूटर व मोबाइलों पर पंजीकरण के लिए भी माथापच्ची करते हुए दिखाई दिए, लेकिन बात नहीं बन पाई। पोर्टल न चलने की वजह से विभाग की दाखिले के पंजीकरण वाली घोषणा झूठी साबित हुई। दाखिले के पंजीकरण को लेकर सभी कॉलेजों में तैयारियां पूरी हैं, लेकिन विभाग का पोर्टल ही अधूरा साबित हुआ। उल्लेखनीय है कि हायर एजुकेशन विभाग ने कॉलेजों में दाखिले के लिए सत्रह जून से पोर्टल पर ऑनलाइन पंजीकरण कराए जाने का शेड्यूल जारी किया था। भारतीय कुश्ती संघ यानी डब्ल्यूएफआई के पूर्व अध्यक्ष ब्रजभूषण और रेसलर्स विवाद में अब पहलवान साक्षी मलिक ने एक नया दावा किया है। साक्षी मलिक ने बताया कि हमें ब्रजभूषण के खिलाफ धरना देने के लिए बीजेपी नेता बबीता फोगाट और तीर्थ राणा ने मोटिवेट किया था। यही नहीं, जंतर मंतर पर धरने की परमिशन भी बबीता फोगाट और तीर्थ राणा ने ही दिलाई थी। साक्षी ने परमिशन लेटर भी दिखाया। साक्षी और उनके पति सत्यव्रत कादियान ने शनिवार को सोशल मीडिया पर द ट्रूथ टाइटल से अपना एक वीडियो पोस्ट किया था। इसमें यह दावे किए गए। साक्षी का यह दावा इसलिए भी अहम है क्योंकि ब्रजभूषण समेत बीजेपी ये कहती रही है कि धरने के पीछे Haryana से राज्यसभा सांसद दीपेंद्र Hudda है। वहीं बबीता फोगाट खुद भी रेसलर्स के धरने में राजनीति होने की बात कहती रही है। वहीं तीर्थ राणा भी Haryana के सोनीपत से ही भाजपा के जिला अध्यक्ष हैं। साथ ही साक्षी मलिक ने यह भी कहा कि हरिद्वार में इस तरह का माहौल बना दिया गया कि हम अगर मेडल बहाने जाते तो हिंसा होने का खतरा था। अभ्यर्थियों के लिए कुछ नई भर्तियां व रिजल्ट से जुड़ी हुई कुछ अपडेट सामने आ रही हैं। आपको यहां पर बताते चले कि आईबीपीएस भर्ती में पदों की संख्या बढ़ा दी है। अब नौ हजार तिरपन पदों पर यह भर्तियां होंगी। इन पदों के लिए रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया 21 जून 2023 तक चलेंगी। वहीं 18 वर्ष से लेकर और 30 वर्ष से कम उम्र की आयु के उम्मीदवार आवेदन कर पाएंगे। वहीं नीट, पीजी और एमडीएस परीक्षा से जुड़े हुए स्कोर कार्ड जारी कर दिए गए हैं। N T A board dot E D U dot in से डाउनलोड कर सकते हैं। वहीं भारतीय नौसेना ने अग्निवीर की नई भर्ती निकाल दी है। इसके तहत उम्मीदवार छब्बीस जून से ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। यह आवेदन प्रक्रिया दो जुलाई तक जारी रहेगी। दसवीं पास होना इसके लिए जरूरी रखा गया है। सिर्फ अनमैरिड पुरुषों और महिलाओं के लिए मौका दिया गया है। वहीं आईआईटी में एडमिशन का सपना देख रहे स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन खास होने वाला है, क्योंकि आज यानी 18 जून 2023 को सुबह 10 बजे जेईई एडवांस्ड एग्जाम के रिजल्ट जारी किए जाएंगे। आज खबरों में इतना ही। देखते रहिए Haryana का सबसे बेहतरीन news channel CWB Hindi news. नमस्कार। आप अपनी प्रतिक्रियाएं कमेंट के माध्यम से हमें जरूर दे सकते हैं। आपका स्वागत है।